Hello guys, welcome to my channel the tarot vibe. So guys, आज हम देखने वाले हैं सितंबर मंथ की love reading. Okay, one to fifteen तक आपकी love लाइफ में क्या होने वाला है, यूनिवर्स का क्या मैसेज है आपके लिए। ओके, हम ये देखने वाले हैं। सो गाइस, आज हम देखने वाले हैं leo राशि, ओके, singh राशि के लाइफ में क्या होने वाला है, love लाइफ में क्या होने वाला है। ओके सो गाइस, अगर आपसे ये रीडिंग रेजोनेट होती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। ओके सो गाइस, हम देखते हैं leo राशि। Okay, three of wands, eight of pentacles, eight of sword, knight of cups, page of sword, three of cups, eight of wands. Guys, यहाँ पे एट की एनर्जी बहुत ज़्यादा है। ओके, मुझे यहाँ पे सैटर्न दिखाई दे रहे हैं, शायद आपके ऊपर के सैटर्न का बहुत ज़्यादा एनर्जी है। और यहाँ पे बॉटम ऑफ the deck है the hangman. Okay so guys, हम देख लेते हैं leo राशि। गाइस, मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि leo राशि आ, के जो भी पर्सन हैं, जो भी लोग हैं, वो इस वक्त आ, ओके उनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा केयर फ्री है। गाइस, उनकी एनर्जी इस तरह की है कि जो भी होगा वो डिवाइन के भरोसे होगा, लाइक जो भी होगा हम भगवान के भरोसे छोड़ दिए, इस तरह की एनर्जी है। गाइस, वो किसी तरह का एक्शन लेना चाहते हैं, बट गाइस वो इस वक्त ले नहीं रहे हैं किस एक्शन, उन्होंने सब कुछ भगवान के ऊपर छोड़ दिया है गाइस। बट उन्होंने जो भी पास्ट में मेहनत की है, जो भी हार्डवर्क किया है गाइस, वो सारी चीज़ें उन्होंने इस वक्त छोड़ दिया है। और गाइस, मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि उन्होंने सारा जो भी उनका हार्डवर्क था, उन्होंने अब सारा कुछ डिवाइन के भरोसे छोड़ दिया है, इस तरह की एनर्जी है उनकी। और गाइस, मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि वो किसी सिचुएशन को छुपा रहे हैं, किसी सिचुएशन को पूरी तरह से विजुअलाइज नहीं कर पा रहे हैं। ओके, वो देख नहीं पा रहे हैं कि उनके आसपास में डिवाइन की एनर्जी है। ओके, उन्होंने जो भी हार्डवर्क किया है वो मिस ना हो, वो इस तरह की वो इस सब का ध्यान नहीं दे रहे हैं, वो सिर्फ अपने ही धुन में है, इस तरह की एनर्जी दिख रही है। और गाइज़, मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि आप सितंबर मंथ के फर्स्ट वीक में आप कहीं ट्रैवल कर सकते हो। ओके, आप किसी तरह के इवेंट को भी आ, कर, कर सकते हो, किसी तरह का सेलिब्रेशन अटेंड कर सकते हो, इस तरह की एनर्जी दिख रही है। और गाइज मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि आप सेकेंड वीक में आ, किसी तरह का आपकी तरफ किसी तरह की पॉजिटिविटी आ रही है गाइज, और किसी तरह की आपके पास एक ऑफ़र आ रही है, किसी तरह का प्रपोज़ल आ रहा है गाइज, जिसकी वजह से आप एक सेलिब्रेशन कर सकते हो, आप किसी सेलिब्रेशन इवेंट में आप जा सकते हो। और गाइज मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि यहाँ पर जो भी पॉजिटिविटी आ रही है आप उसे बहुत ही इजीली ग्रैब करोगे। ओके, यहाँ पर मुझे ये भी दिख रहा है कि जो भी आपने हार्डवर्क किया है वो सेकेंड वीक में आप बहुत इजीली उसका रिजल्ट आपको दिखने लगेगा। ओके गाइस, यहाँ पर मुझे जो भी आपने हार्डवर्क किया है, जो भी आप एक्शन नहीं ले पा रहे थे स्टार्टिंग के वीक में, आप सेकेंड वीक में आप उस एक्शन के ऊपर ध्यान दोगे और गाइस वो एक्शन आप लेना ले लोगे भी। ओके, और गाइस मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि जो भी आपने आपके विजुअली विजुअली जो भी आप नहीं कर पा रहे थे, जो भी आप नहीं देख पा रहे थे, जो भी आपके आसपास की जो भी नेगेटिव एनर्जी थी, आप उसे सेकेंड वीक में गाइज यहाँ पर मुझे ये दिख रहा है कि आप उसे दूर करते हुए दिखोगे, आप उस नेगेटिविटी को पॉजिटिविटी से हील करोगे। ओके गाइज, तो हम देख लेते हैं डिवाइन का मैसेज क्या है आपके लिए। Be bold and make the first move. Guys मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि आप कॉन्फिडेंट रहो और गाइज जो भी आप करना चाहते हो उसके लिए आप फर्स्ट मूव लो, आप उसके लिए आगे बढ़ो। Okay, nothing will come of this situation. Guys यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि आपकी जो भी सिचुएशन है उसमें कोई भी रुकावट नहीं आएगी। ओके, आप जो भी है बहुत ही कॉन्फिडेंटली वर्क कीजिए। ओके, आप डिवाइन का ऐसा मैसेज है इस आपके लिए। ओके गाइज, अगर आपसे ये रीडिंग रेजोनेट होती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और गाइज प्लीज़ बेल आइकन दबाना ना भूलें। Okay, bye.